प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है सागर जिले की चिट्ठी। आलेख विनोद आर्य, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। सागर जिले में पंचायती राज चुनाव के तीन चरण और नगरीय निकाय चुनाव दो चरणों में शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुए। सागर जिले में पंचायत चुनाव के तीन चरण और नगरीय निकाय चुनाव के दो चरणों में कुल दो हजार सात सौ उनचास मतदान केन्द्र बनाए गए थे, जिनकी सुरक्षा के लिए जिला बल, एसएएफ, होमगार्ड, वन विभाग, मंडी, विशेष पुलिस अधिकारी सहित बड़ी संख्या में पुलिस बल लगाया गया, जिन्होंने चुनाव प्रक्रिया के दौरान कठिन परिश्रम, मेहनत और लगन से कार्य करते हुए चुनाव शांतिपूर्ण संपन्न कराने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। चुनावों के दौरान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, पूर्व सीएम कमलनाथ, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वीडी शर्मा, राज्यसभा सदस्य सुमित्रा वाल्मीकि और विवेक तन्खा सहित अनेक दिग्गज नेता चुनाव प्रचार के लिए सागर आए और रोड शो और सभाएँ की। जिला निर्वाचन अधिकारी और कलेक्टर दीपक आर्य और पुलिस अधीक्षक तरुण नायक ने बेहतर तालमेल बनाकर पूरे चुनाव को सौहार्दपूर्ण और शांतिमय माहौल के बीच संपन्न कराया। पंचायती राज चुनाव में कई जगह निर्विरोध चुनाव भी संपन्न हुए। जिले में 226 जिला पंचायत सदस्यों और 11 जनपद पंचायतों के चुनाव हुए। तीनों चरणों का मतदान का औसत अठहत्तर फीसदी रहा। सागर जिले में नगरीय निकाय के पहले चरण में नगर निगम सागर, नगरपालिका मकरोनिया और रहली, नगर परिषद सुरखी, बिलहरा और शाहपुर की मतगणना शासकीय इंजीनियरिंग कॉलेज में संपन्न हुई। सागर नगर निगम में भारतीय जनता पार्टी की संगीता सुशील तिवारी को विधिमान्य एक लाख चौंतीस हजार एक सौ सत्तावन मतों में से कुल सत्तर हजार छह सौ तिरपन मत मिले, जबकि उनकी निकटतम प्रतिद्वंदी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की निधि सुनील जैन को सत्तावन हजार नौ सौ उनतालीस वोट मिले। इस तरह बारह हजार सात सौ चौदह मतों से भारतीय जनता पार्टी की संगीता सुशील तिवारी महापौर निर्वाचित घोषित की गई। नगर निगम के 48 वार्डों में पार्षद पद के लिए हुई वोटों की गिनती के बाद भारतीय जनता पार्टी के 40, कांग्रेस के सात और एक निर्दलीय उम्मीदवार विजयी घोषित किए गए। सभी निर्वाचित उम्मीदवारों को कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी दीपक आर्य द्वारा प्रमाण पत्र प्रदान किए गए। सभी विजेताओं को नगरीय विकास मंत्री भूपेन्द्र सिंह ने शुभकामनाएँ देते हुए विकास कार्यों को गति देने की अपील की। नगरीय निकाय चुनाव के तहत सागर जिले में नगर निगम सहित चार नगर पालिका और नौ नगर परिषद के चुनाव हुए। इनमें भी निर्विरोध खूब चुनकर आए। जिले की बरौदिया नगर परिषद तो पूरी तरह से निर्विरोध चुनी गई। इसी तरह मालथौन में बारह, बांदरी में ग्यारह और देवरी में दो वार्ड निर्विरोध हुए। सागर जिले में मानसून की बारिश की शुरुआत हो चुकी है। हालाँकि अभी औसत से कम बारिश हुई है, लेकिन कुछ इलाकों में औसत से अधिक बारिश हुई है। किसान बोनी के काम में जुटे हुए हैं।
सागर के डॉक्टर हरिसिंह गौर केंद्रीय विश्वविद्यालय के मानव विज्ञान विभाग के छियासठवें स्थापना दिवस के अवसर पर विश्वविद्यालय तथा रूस के मॉस्को स्थित पेलियाइथोनोलॉजी रिसर्च सेंटर के मध्य अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शैक्षणिक और शोध कार्यों के लिए समझौता किया गया। एमओयू के दौरान विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता ने ऑनलाइन जुड़कर और प्रशासनिक भवन में कार्यवाहक कुलपति प्रोफेसर जेडी आही, अधिष्ठाता प्रोफेसर केकेएन शर्मा, विभागाध्यक्ष professor Rajesh Kumar Gautam, professor H Thomas, निर्देशक रिसर्च एंड डेवलपमेंट, कुलसचिव संतोष सहगौरा और संयोजक डॉक्टर सवेंद्र यादव और मॉस्को से डॉक्टर याकुसेव मिखाइल डॉक्टरेटर पीआरसी उपनिदेशक डॉक्टर डेनिस पेजेम्स्की, मिस लिलिया ने एमओयू पर हस्ताक्षर कर आपसी सहमति प्रदान की। संयोजक डॉक्टर सवेंद्र यादव ने इस अंतर्राष्ट्रीय समझौता अभियान के प्रमुख उद्देश्यों के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि शैक्षणिक समझौते से मानव विज्ञान, पुरातत्व, जैविक भौतिक नृविज्ञान और मानव अनुवांशिकी के आंकड़ों के आधार पर यूरेशिया, भारत और रूस की प्राचीन और आधुनिक आबादी के नृवंश विज्ञान संबंधी मुद्दों के अध्ययन के क्षेत्र में परियोजनाओं और कार्यक्रमों के संचालन में मदद मिलेगी। शासकीय कला एवं वाणिज्य महाविद्यालय सागर में आजादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत आकाशवाणी सागर द्वारा टैलेंट हंट के माध्यम से महाविद्यालय के विद्यार्थियों का चयन किया गया। इन विद्यार्थियों को विशेष कार्यक्रम हैशटैग एआईआर नेक्स्ट प्रस्तुत करने का अवसर मिलेगा। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।